हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आरंभ हिंदी पाठमाला का अध्याय नौ करेंगे, जिसका नाम है कोणार्क का सूर्य मंदिर। बात लगभग साढ़े सात सौ वर्ष पुरानी है। सन 1245 ईस्वी में नरसिंह देव नामक एक राजा थे। एक दिन राजा ने कल्पना की कि एक ऐसा मंदिर हो जो सागर के तट पर ही उसके द्वारा, उसके द्वार और सीढ़ियों को सागर की लहरें धोती रहें। सूर्योदय होने पर सूर्य की पहली किरण मंदिर में स्थित देवता के चरणों को स्पर्श करे। उसका क्या सपना था? वो चाहता था कि सागर का जो तट था वो उसके दरवाजे और सीढ़ियों की, सीढ़ियों को सागर की लहरें धोती रहें और जो सूर्य की पहली किरण थी वो मंदिर में बैठे देवताओं के चरणों को स्पर्श करे, मतलब छुए। अनेक शिल्पी आए और चले गए। शिल्पी क्या होते हैं? कारीगर। लेकिन कोई भी राजा की कल्पना के अनुसार मंदिर का निर्माण नहीं कर सका। इसी समय राजा को सिबोई सांतरा नाम के एक शिल्पी के विषय में सूचना मिली। सिबोई अनेक भव्य मंदिरों का निर्माण करके पूरे उड़ीसा में प्रसिद्ध हो गया। राजा ने सम्मान सिबोई को अपने दरबार में बुलाया। मंदिर का विवरण जानकर सिबोई कुछ परेशान हो गया। उसने राजा से कुछ समय के लिए प्रतीक्षा करने की प्रार्थना की। उसने क्या कहा कि महाराज, कुछ समय आप इंतजार कीजिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। एक दिन सिबोई समुद्र के तट पर घूमने गया और थककर वहीं रेत पर सो गया। सुबह अचानक हड़बड़ाकर उठा तो उसने देखा कि सागर का जल उसके पांव पखार रहा है, मतलब कि उसके पांव को छू रहा है और सूर्य की सुनहरी किरणें उसके मुख पर पड़ रही है। बस बिसोई खुशी खुशी उठा और राजा के पास जाकर कहा कि महाराज, आपकी कल्पना के अनुरूप मैं मंदिर बना दूंगा। आप राजपुरोहित से शुभ मुहूर्त निकलवा ले ताकि नींव का पत्थर रखा जा सके। शुभ मुहूर्त के दिन शिलान्यास कर दिया गया। अगले दिन ही सिबोई ने सागर के किनारे किनारे पत्थर डलवाने शुरू कर दिए। उसकी मेहनत रंग लाने लगी। मंदिर का सुदृढ़ आधार बन गया। धीरे धीरे करके बारह वर्षों में कोणार्क का सूर्य मंदिर बनकर तैयार हो गया। मंदिर की ऊंचाई लगभग 235 फीट थी, लेकिन शीर्ष पर कलश के बिना मंदिर अधूरा था। इतने ऊंचे मंदिर के शीर्ष, शीर्ष क्या होता है? सबसे ऊपर जो चोटी होती है उसको शीर्ष बोलते हैं। मंदिर के शीर्ष पर कलश चढ़ाना बहुत एक दुष्कर कार्य था, मतलब बहुत ही एक कठिन कार्य था। सिबोई के साथियों में से कोई भी इस जोखिम भरे काम को करने के लिए तैयार ना हुआ।
शिल्पी सिबोई एक बार फिर उलझन में फंस गया। उधर राजा की बेचैनी और क्रोध बढ़ता जा रहा था। मतलब राजा को जो बेचैनी हो रही थी और उसका गुस्सा जो था बढ़ रहा था, उसने आदेश दे दिया कि यदि मंदिर का कार्य शीघ्र पूरा नहीं किया गया तो शिल्पी को मृत्युदंड दे देंगे। उन्होंने क्या निर्णय लिया कि अगर मंदिर जल्दी से तैयार नहीं किया जाता है तो जिसने ये कारीगर ने बनाया है उसको जो है मृत्यु दे दी जाएगी। शिल्पी सिबोई का एक सहायक था विशु। विशु बारह वर्षों से लगातार सिबोई के साथ मंदिर निर्माण में लगा था। उसका एक पुत्र था। समय के साथ साथ उसका पुत्र धर्मपाद भी अपने पिता के पदचिन्हों पर चलने लगा। मतलब कि जो उसके पिता कार्य करते थे वो भी वही कार्य करने लगा। बाईस वर्ष की आयु में वह भी एक कुशल शिल्पी बन गया। कोणार्क सूर्य मंदिर की चर्चा दूर दूर तक फैल चुकी थी। धर्मपाद भी इस बात, इस राज मंदिर को देखने की लालसा लिए अपने गाँव से कोणार्क आ गया। इसे देखकर धर्मपाद बड़ा प्रभावित हुआ, लेकिन मंदिर परिसर में कार्यरत शिल्पियों में छाई उदासी को देखकर उसने अपने पिता से इसका कारण पूछा कि भाई क्यों जो है सारे कारीगर उदास हैं, क्या हो गया। उसके पिता ने इतने उसके पिता ने कहा, इतने ऊँचे मंदिर के शिखर पर कोई भी शिल्पी कलश चढ़ाने में समर्थ नहीं है और राजा ने मंदिर के पूरा नहीं होने पर सिबोई को मृत्युदंड देने की घोषणा की है। कि इतने ऊँचे मंदिर पर कोई भी जो है कलश चढ़ाने के लिए तैयार नहीं है। अगर ये तैयार नहीं किया गया तो जो जिसने ये बनाया है मतलब सिबोई को मृत्युदंड दे दिया जाएगा। पिता से सारी बात जानकर धर्मपाद ने इस दुष्कर कार्य को पूरा करने का संकल्प ले लिया। जो मुश्किल कार्य था उसने उसको पूरा करने के लिए संकल्प ले लिया और अपने कलश, उसने कलश चढ़ाने के लिए अनुमति मांगी कि भाई मुझे आज्ञा दो कि मैं जो है मंदिर के शीर्ष पर कलश चढ़ा सकूँ। ठीक है, यहाँ तक इस लेसन को रीड करिए और समझिए। Thank you.